Yes, we are again together now. Hello friends, this is your Raghavendra sir and welcome back to STANDUPCLASSES. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो भाई एक बार फिर से समय हो चुका है कि आप अपनी तैयारी का दम आकर के यहाँ पे दिखाएं और मैं लेकर के आ गया हूँ एक बार फिर से एक नया प्रैक्टिस सेट आप सभी के साथ में। तो धुआं धुआं कर देना है आज के इस जीके प्रैक्टिस सेट को, क्योंकि डेफिनेटली मैं आप सभी को बता दूं यहाँ से एक से दो प्रश्न आपके एग्जाम में टपकने वाले हैं। तो देर ना करते हुए चलिए फटाफट हम लोग शुरू करते हैं आज के इस धमाका प्रैक्टिस सेट को। तो भाई सबसे पहले तो आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए कि फर्स्ट ऑफ मार्च से अनअकैडमी पे ये Mission NDA नाम का पैंतालीस दिन का क्रैश कोर्स शुरू हो चुका है। तो जो भी मुझे एनडीए के कैंडिडेट देख रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूँ भाई अब तो बिल्कुल भी समय नहीं बचा है आपके एग्जाम में, तो अब नहीं करोगे तो कब करोगे? आज ही अपने आप को अनअकैडमी पे इनरोल करो और प्लस कोर्सेज बाय करके आप ये क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लो, ठीक है। डेफिनेटली ये पैंतालीस दिन का क्रैश कोर्स है और डेफिनेटली यहाँ से जो आपकी तैयारी का धमाका होने वाला है ना, उसका शोर सबको सुनाई देगा। और आप देख सकते हैं इसमें टॉप लेवल के एजुकेटर मौजूद हैं, मतलब आप अर्पित सर को नहीं जानते हैं या फिर दीक्षा मैम को नहीं जानते हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। सभी एजुकेटर को आप जानते हैं इनमें, ठीक है, टॉप एजुकेटर हैं। तो चलिए देर ना करते हुए लेट्स क्रैक इट, जाइए अनअकैडमी ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी बेहतर करना शुरू कर दीजिए। और साथ में जो डिफेंस ज्वाइन करने के इच्छुक हैं उनके लिए चार मार्च से एनडीए सेकेंड के लिए जो है कंप्लीट बैच कोर्स शुरू हो रहा है लक्ष्य नाम का, तो प्लीज़ आप इसे जरूर ज्वाइन करिए। आप देख सकते हैं टॉप एजुकेटर मिलकर के आपकी जो है कंप्लीट एनडीए बैच की तैयारी कराने वाले हैं। इस बैच में कंप्लीट एनडीए कोर्स यहाँ पे जो है चलने वाला है, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी ऐप का लिंक मिल जाएगा, बस अनअकैडमी ऐप को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कीजिए, अपने आप को उस पर रजिस्टर करिए और रजिस्ट्रेशन के दौरान आप Referral code यदि मांगता है तो STANDUPCLASSES जरूर यूज कीजिएगा, क्योंकि इन टॉप एजुकेटर की फ्री क्लासेस भी चलती हैं स्पेशल क्लासेस के नाम से, वो आप बिल्कुल फ्री देख पाएंगे ये Referral code use करने के बाद, ठीक है। और भविष्य में जब कभी भी आप प्लस कोर्सेज बाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा इस Referral code पे। तो जाइए आज ही अपनी तैयारी अनअकैडमी से शुरू कर दीजिए। चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। हाँ जी, तो आज के इस प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस देखने से पहले सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, फटाफट इसे अपने दोस्तों तक शेयर करिए और साथ में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब कभी भी नया प्रैक्टिस सेट लेके आऊँ तुरंत आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो फटाफट लाइक कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इसको देख सकें और सॉल्व करें और अपनी तैयारी बेहतर से बेहतर करें। फटाफट कीजिए, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन शुरू करते हैं। लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर कौन थे। भाई सबसे पहला क्वेश्चन ही सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफी और काफी बार एग्जाम में आ चुका है। धुआं धुआं जरा मचाइए, सबको पता होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर कौन थे। Who was the first governor of Reserve Bank of India. फटाफट मैं ऑप्शन बोलता हूँ, आप फटाफट कमेंट करिए, सभी के कमेंट मैं देख रहा हूँ। ऑप्शन नंबर ए है C D Deshmukh, option number B Hilton Young, option number C Edwin Lutyens, option number D Osborne Smith. फटाफट कमेंट करिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर कौन थे। एक बार फिर से ऑप्शन बोलता हूं, C D Deshmukh, option number B Hilton Young, option number C Edwin Lutyens और ऑप्शन नंबर डी है ओसबर्न स्मिथ। फटाफट करिए, उसके बाद आंसर बताता हूं। फटाफट कमेंट करिए, सबके कमेंट्स मैं देख रहा हूं।
तो मैं आपको बता दूं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो पहले गवर्नर थे वो थे ओसनबर्ग स्मिथ। क्या नाम था? ओसनबर्ग स्मिथ। याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, दिमाग में बैठा लीजिएगा, जब कभी भी एग्जाम में आए तो आपको यही ट्रिक करना है, ठीक है। कौन थे? ओसनबर्ग स्मिथ, याद कर लीजिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर थे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, संविधान बनाने वाला पहला देश कौन सा है? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कि जो है कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाला पहला देश कौन सा है? जैसे आपके भारत का भी संविधान है ना, उसी तरह सबसे पहले जो है किस देश ने अपने देश के लिए संविधान बनाया था? ऑप्शन नंबर ए स्वीडन ने, या फिर नॉर्वे ने, या फिर जापान ने, या फिर यूएसए ने, यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने। किसने बनाया था? फटाफट आप कमेंट करिए, संविधान बनाने वाला पहला देश कौन सा है? फटाफट कमेंट करिए, आप सभी के कमेंट्स देख रहा हूँ। तो मैं आपको बता दूं, संविधान बनाने वाला जो सबसे पहला देश है वो है यूएसए। कौन है? यूएसए, यानी America, United State of America. याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। लॉक करिएगा, जब कभी भी एग्जाम में आए आपको यूएसए ही ट्रिक करना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन और भी इंपॉर्टेंट है और काफी बार एग्जाम में भी आ चुका है। क्वेश्चन दिया गया है, कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? Option number A Australia, option number B USA यानी United State of America, option number C चीन और ऑप्शन नंबर डी न्यूजीलैंड। तो मैं आपको बता दूं, कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? चीन है। किसने जारी किया था? चीन ने किया था सातवीं शताब्दी में, याद कर लीजिएगा सेवेंथ सेंचुरी में, ठीक है, याद कर लीजिएगा किसने किया था? चीन ने किया था, ठीक है। तो कागज की मुद्रा जारी करने वाला सबसे पहला देश कौन सा है? चीन है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो हमारे इस प्रैक्टिस सेट का जो अगला और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो दिया गया है, विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? विश्व का पूछ रहा है, देश का नहीं पूछ रहा है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए शंघाई जो कि चीन में है, option number B Mumbai, option number C Los Angeles, option number D San Diego. फटाफट कमेंट करिए, विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है, कौन सा है? मैं आप सभी के कमेंट्स देख रहा हूँ, विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो मैं आपको बता देता हूँ, जो विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह है वह है शंघाई का, जो चीन में है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों वो दिया गया है, नाइचो किस देश की खुफिया एजेंसी है? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फिर से देख लीजिए, नाइचो किस देश की खुफिया एजेंसी है? NICO is the intelligence agency of which country? Option number A Iraq, option number B Japan, option number C रूस, ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। फटाफट कमेंट करिए, नाइचो किस देश की खुफिया एजेंसी है? एग्जाम में पूछा जा चुका है। फटाफट कमेंट करिए, नाइचो किस देश की खुफिया एजेंसी है? तो मैं आपको बता देता हूं, जो नाइचो है वो जापान की खुफिया एजेंसी है। कहाँ की? जापान की, याद कर लीजिएगा, कहाँ की है? जापान की, ठीक है। तो नाइचो जापान की खुफिया एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और हमारे देश का कौन सा है? रॉ है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? वाह भाई क्या क्वेश्चन आ गया, मतलब हर बार एग्जाम में आता ही है। When is Kargil victory Diwas celebrated every year? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो प्रत्येक वर्ष आपके भारत में कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए बीस जुलाई, ऑप्शन नंबर बी पच्चीस जुलाई, ऑप्शन नंबर सी छब्बीस जुलाई और ऑप्शन नंबर डी है सत्ताईस जुलाई। फटाफट कमेंट कमेंट करिए जरा कि प्रत्येक वर्ष जो है कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है। फटाफट कमेंट करिए, आप सभी के कमेंट्स मैं देख रहा हूँ, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं किसी को भी शर्माना नहीं है। अगर तैयारी बेहतर की है, आपकी तैयारी में दम है तो फटाफट क्वेश्चंस का आंसर दीजिए आप लोग। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, प्रत्येक वर्ष जो कारगिल विजय दिवस है ना वो 26 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 जुलाई को, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, लॉक कर लीजिए, एग्जाम में आएगा तो यही ट्रिक करना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है, when is world life day celebrated, sorry when is world wild life day celebrated? विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए एक मार्च, ऑप्शन नंबर बी दो मार्च, ऑप्शन नंबर सी तीन मार्च और ऑप्शन नंबर डी है छह मार्च। फट, फटाफट कमेंट करिए, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? When is world wild life day celebrated? भाई अभी कल ही मनाया गया है, मैं आपको बता दूं कब मनाया गया है, कल ही मनाया गया है, यानी तीन मार्च को। तो प्रत्येक वर्ष तीन मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया जाता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। तीन मार्च को जो है प्रत्येक वर्ष वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है, विश्व वन्यजीव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आप देखिए एग्जाम में मतलब इस तरह की तैयारी करें ना, एग्जाम में एकदम धुआं धुआं करके आना है, छोड़ना नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन है? भाई क्या क्वेश्चन आ गया, मतलब एग्जाम में काफी और काफी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। डिफेंस के ऑलमोस्ट एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। Who is the author of Wings of Fire? Wings of Fire पुस्तक के लेखक कौन है? Option number A APJ Abdul Kalam, option number B Jawaharlal Nehru, option number C Rabindranath Tagore और ऑप्शन नंबर डी है महात्मा गांधी। फटाफट कमेंट करिए, आप सभी के कमेंट देख रहा हूं, मैं देखना चाहता हूं कितने लोगों को पता है कि विंग्स ऑफ फायर के पुस्तक के लेखक कौन है। विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन है, फटाफट जरा कमेंट करिए, सभी के कमेंट्स मैं देख रहा हूं। तो मैं आपको बता देता हूं कि विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक एपीजे अब्दुल कलाम है। कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से सीमांत गांधी के नाम से कौन जाना जाता है? यह भी आपके एग्जाम में काफी और काफी बार पूछा जा चुका है। Who is known as frontier Gandhi के नाम से किन्हें जाना जाता था आज़ादी के टाइम पे, ठीक है। Who is known as frontier Gandhi, frontier Gandhi के नाम से जो है किन्हें जाना जाता है, जिन्हें हम लोग बोलते हैं हिंदी में Seemant Gandhi. Option number A Sheikh Mohammad Abdullah, option number B Abdullah Ghaffar Khan, option number C C R Das और ऑप्शन नंबर डी वल्लभ भाई पटेल। फटाफट कमेंट करिए कि फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है। फटाफट कमेंट करिए, who is known as frontier Gandhi, निम्न में से सीमांत गांधी के नाम से कौन जाना जाता है। फटाफट कमेंट करिए, आप सभी के कमेंट्स देखता हूं मैं। चलिए फटाफट मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे सीमांत गांधी यानी फ्रंटियर गांधी के नाम से अब्दुल जफ्फार खान फेमस है। कौन? अब्दुल जफ्फार खान, याद कर लीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, दिमाग में बैठा लीजिए, जब कभी भी एग्जाम में आए फ्रंटियर गांधी जहां आप देखिए फटाक से अब्दुल जफ्फार खान पे ट्रिक कर दीजिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है किसान घाट किसका समाधि स्थल है? भाई यही नहीं पता है तो कुछ नहीं पता रहेगा, फटाफट जरा कमेंट करिएगा, फटाफट कमेंट करिए किसान घाट किसका समाधि स्थल है? हुज समाधि स्थल is Kisan Ghat. Option number A Chaudhary Charan Singh, option number B Jagjivan Ram, option number C doctor Rajendra Prasad और ऑप्शन नंबर डी इंदिरा गांधी। फटाफट कमेंट करिए किसान घाट किसका समाधि स्थल है। मैं आपको बता दूं जगजीवन राम जी का जो समाधि स्थल है उसका नाम है समता स्थल। क्या नाम है? समता स्थल। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जो समाधि स्थल है उसका नाम है महाप्रयाण घाट, ठीक है। क्या है? महाप्रयाण घाट। और ऑप्शन नंबर या सॉरी ये जो डी वाला है इंदिरा गांधी जी, इनका जो समाधि स्थल है उसका नाम है शक्ति स्थल। क्या है? शक्ति स्थल। तो किसान समाधि सॉरी किसान, ये जो आपका किसान घाट है ये किसका समाधि स्थल हुआ? ये हुआ चौधरी चरण सिंह जी का। किसका है? चौधरी चरण सिंह जी का। अब ये कहाँ पे है आप कमेंट करिएगा, ठीक है। चौधरी चरण सिंह जी का जो है जो समाधि स्थल है उसका नाम है किसान घाट, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है, एग्जाम में जब कभी भी आए, वैसे तो काफी और काफी बार आ चुका है, ठीक है, ऑलमोस्ट हर बार एक क्वेश्चन समाधि स्थल से आ ही जाता है, सबका याद कर लीजिएगा। इंदिरा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सबका पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है साहित्य अकादमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, यानी दिया गया है what is the year of institution of Sahitya Akademi award. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में काफी बार पूछा जा चुका है। साहित्य अकादमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौवन और ऑप्शन नंबर डी है उन्नीस सौ सत्तावन। फटाफट जरा कमेंट करिएगा, मैं आप सभी के कमेंट्स देख रहा हूँ, देखता हूँ कितने लोग सही बता पाते हैं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी। फटाफट कमेंट करिए। चलिए मैं आपको बता देता हूं जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है उसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। सबसे पहले कब दिया गया था? उन्नीस सौ चौवन में, याद कर लीजिएगा 1954 में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। What is the year of institution of Ramon Magsaysay award? Option number A 1957, option number B 1955, option number C 1958 और ऑप्शन नंबर डी 1960। फटाफट कमेंट करिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, फटाफट कमेंट करिए। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं ये जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये किस किस क्षेत्र में दिया जाता है। सबसे पहले तो जैसे पब्लिक सर्विस में जो है कोई बढ़िया आउटस्टैंडिंग जो है अगर कंट्रीब्यूशन कर देता है, ठीक है, उसके लिए दिया जाता है। फिर जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया जाता है, जर्नलिज्म के, ठीक है, और साथ में लिटरेचर और क्रिएटिव आर्ट्स के लिए भी दिया जाता है रमन मैग्सेसे पुरस्कार, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करिए किस साल जो है ये इसकी शुरुआत हुई थी, सबसे पहले ये कब दिया गया था। चलिए मैं आपको बता देता हूं जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तावन में दिया गया था। कब दिया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी शुरुआत हुई, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है फ्लैट हिट शब्द किस खेल से संबंधित है? Flat hit is a term related to which game. Flat hit एक टर्म है, पूछ रहा है ये किस खेल से संबंधित है, किस खेल में इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। फ्लैट हिट, फटाफट कमेंट करिएगा, एग्जाम में आ चुका है। Option number A golf, option number B rifle shooting, option number C table tennis और ऑप्शन नंबर डी है फुटबॉल। फटाफट कमेंट करिए। चलिए मैं आपको बता देता हूं, जो ये फ्लैट हिट है ये किससे संबंधित है? ये टेबल टेनिस से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? ये एक टर्म है जो टेबल टेनिस के गेम के दौरान इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, क्या नाम है? फ्लैट हिट, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, शिखा टंडन एक भारतीय खिलाड़ी हैं जो निम्न में से किस खेल से संबंधित है? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो Shikha Tandon is an Indian player associated with which game? Option number A तैराकी, option number B cricket, option number C tennis और ऑप्शन नंबर डी लंबी कूद। फटाफट जरा कमेंट करिए, देखता हूं मैं देखता हूं कितने लोगों को शिखा टंडन के बारे में पता है। फटाफट कमेंट करिए। तो मैं आपको बता दूं, शिखा टंडन जो एक भारतीय खिलाड़ी हैं ये तैराकी से संबंधित है। ठीक है, किस खेल से संबंधित है? तैराकी से संबंधित है शिखा टंडन, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन फिर से एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन क्या है, देखिए मैं आपको बता दूं सौ बार से ऊपर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Nehru trophy is related to which game? Nehru trophy किस खेल से संबंधित है? फटाफट कमेंट करिए। Option number A cricket, option number B football, option number C hockey और ऑप्शन नंबर डी है बैडमिंटन। फटाफट जरा कमेंट करिए, उसके बाद बताता हूं आप सभी को। फटाफट कमेंट करिए नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। तो मैं आप सभी को बता देता हूं दोस्तों, जो नेहरू ट्रॉफी है वो हॉकी से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? हॉकी से संबंधित है, याद कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला ये जो क्वेश्चन है ये हमारे इस क्लास का सबसे अंतिम क्वेश्चन है और आपको भी पता है कि हमारे क्लास का रूल है जो अंतिम क्वेश्चन होता है प्रैक्टिस सेट का वो आप सभी के लिए होता है। तो जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं सभी को कमेंट करके बताना है, ऐसा नहीं है कि कोई छोड़ देगा। ठीक है, जितने भी लोग देख रहे हैं सबको कमेंट करना है। क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन क्या है, दक्षिण ध्रुव पे पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन है? Who is the first person to reach the south pole? दक्षिण ध्रुव पे पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन है? Option number A Robert Peary, option number B Roald Amundsen, option number C Nawang Gombu और ऑप्शन नंबर डी है फरिंदानंद मैगलन। ठीक है, तो जो सही होगा आप सभी को कमेंट करके बताना है। देखिए मैं एक ही क्वेश्चन से आपका पूरा जो ये है ना पता लगा लेता हूं कि आपने कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दिया इस प्रैक्टिस सेट में, और साथ में इस total number of fifteen question sixteen question में आपने जितना सही किया है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो सके। उसके हिसाब से मैं फिर अगला जो पेपर होगा प्रैक्टिस सेट होगा उस हिसाब से सेट करूंगा, हल्के क्वेश्चन रखूंगा या फिर थोड़े और कठिन क्वेश्चन कर दूंगा। ठीक है, तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर करिएगा कि आउट ऑफ 15 16 क्वेश्चंस आपके कितने सही हो सके हैं। बाकी आज के क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को जितना अधिक से अधिक शेयर हो सके शेयर करिए ताकि आपके दोस्त भी देख सकें इसे और अपनी तैयारी बेहतर से बेहतर कर सकें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।